हेलो फेंड्स गुड मॉर्निंग आज है 27 अगस्त और आज मेरे बेटे का बर्थ दे है सुबह के बज रहे हैं साड़े आठ सुबह से मैंने जाड़ो पोचा अगेरा सब कुछ कंप्लेट कर लिया है यहां पर मैं नहा कर आई हूँ बाबू अभी नहीं नहाया है तो नहा कर आने के बाद सबसे पहले स्कीन केर रूटिन फोलो करती हूँ अगर आप इस पर समय नहीं देंगे तो फिर पूरे दिन आप काम से नहीं निकल पाएंगे इसलिए नहाने के तुरंत बाद मैं जो स्कीन केर शिटी एम होता है क्लीनिंग यानि फेस वास करके आई हूँ उसक को मेरे बेटे के बर्थडे का दिख रहा है पोश्टर के मैचिंग का यहां पर पहन लोंगी लहटी यह देखेंगे इतना अच्छा लग रहा है और यह जो साड़ी है यह कोटा का है यह मैं दूसरी बार पहन रही हूँ अगर फेस्बुक और आप लोगों ने मुझे देख हो रहा है शत्नलान प्रोव का तो अभी मैं इसके लिए इतनी तयारी मैंने की और इस तरह से कंप्लीट मैं रेडी हो गई अब आपको मैं दिखाती हूं यहां पर नारियल मैदा नीचे में पीला कपड़ा जो भी रखा है पूजा के लिए सालुक का कपड़ा और पाउन करने वाला यह केला का थाम चोकी वगएर सब कुछ दूल लिया है और कुछ कपड़े भी डाल दिये थे सुभा सुभा और दो दिनों से मैं कोई भी वीडियो लेकर नहीं आ रहे थी आप लोगोंने किसी में भी मुझ से नहीं पूछा खैर कोई बात नहीं है चलिए अब य अब भी भोजन बनाएंगे लेकिन पंडित जी ने कहा कि नहीं पूरी सब्जी वो खाएंगे तो सब्जी तो मुझे बनाना ही था मैं लगे हाथा आटा भी मिला कर रख दूंगी और इधर मैंने जब पूरी सब्जी उनको खिलाना है तो मैंने सोचा सास में एक दो माल पूजा में एक अलग किस्म का प्रशाद बनता है जो कि अभी मैं आपको दिखाओंगे और आप लोग बताईएगा आप लोगों में से किन किन के यहां इस तरह का प्रशाद बनता है तो उधर मेरा सब्जी हो रहा है अभी लगवक कितना नौ बज रहा होगा और अभी मैं पूजा की चोकी भी हौल में पूजा होना है तो बाबो भी नहीं नहाया है यह बाबो को नवा देंगे और काम तो इतना था कि अभी आप देखिएगा पूजा का जिब मैंने चोकी तियार किया कितना दोड़ना पड़ा था तो क्योंकि कोई help करने के लिए नहीं है और हर पर कर जो बढ़ बर्थडे होता था आप लोगों में से कोई फेस्बूक पर मुझे नहीं फॉलो कर रहे हैं तो नम्रता पांडे के नाम से देखिएगा पहला बर्थडे दुसरा बर्थडे और तिसरा बर्थडे इतना मैंने अच्छे से मनाया था लेकिन इस वार कोई भी न हमको मुबाइल दिया लेकिन अब फिर दुवारा उनका आते आते कट गया था अब फिर दुवारा आयेगा तो मैं बात कर लोंगी कीचन में ही मैंने मुबाइल को रख दिया है और पूरा स्लैप्स पोचा हुआ है अब मैं भगवान जी का बरतन धोलूंगी पहले मैं पू इनके मुबाइल पर आया तो परिवार को भी समय देना जरूरी होता है और आप बताईएगा मेरा ये साड़ी कैसा लग रहा है साड़ी में किसी प्रकार का कोई ब्लाउज नहीं था तो कभी मैं और और कभी मैं मैं पहन लेती हूं तो यहां पर अब मैं भगवान जी का बर तुझब तो जब जैसा तब तेसा समय के साथ आदमी को कंपरमाइज करना चाहिए और यहां पर मैंने सारे मसाले को कटोरी में डाल दिया है उसमें पानी डाल दिया है और यहां पर मेरा पूजा का बरतन भी हो गया तो बाहर का मैं ने भी कोई भी तैयारी नहीं किये मैं बिलुकुल सब्सक्राइब कर लोगी फूटव एंपभेज्जा दake तो इस फूट्र मेरा explorer को identify शुक्राइब बिलुकुल नमीव loh फ्लम कर दिया और यहां अब मैये पॉर स्लाइब करने प्रेंगे लेकित को THE सब्सस्लाइब बहुता है गाय का दूद आपको लेना है थंड़ा दूद ज्यादा बहतर होता है लेकिन पंडी जी का फॉन आया था पंडी जी का कि वह आप पहुंच जाएंगे तो मैंने जलेली बनाया तो मुझे गर्म दूद में ही बनाना पड़ा तो यहां पर मैंने मैदा निकाल लिया है बाकि ज किन भी इसमें डाल दिया और वो जो ड्राइफोर्स कटिंग करके रखा हुआ है आधा मैं अभी मिलाने के समय डाल दूँगी और आधा परशाद बनने के बाद उपर से डालोंगी और माल पुए के लिए मैं फिर से काट लोंगी और फिर इसमें और यहां पर इस तरह से मै परशादी रशगुला पेड़ा बनाया हुआ यह परशादी जो कुछ भी मैंने बनाया था और इस परशाद में केला भी डालूंगी तो ज्यादा अच्छा होता है और इसी तरह से मैंने माल पुए का भी घोल तयार करके रख दिया था उसको भी फुलने के लिए और यहां सब काम कंप्लिट होने के बाद बाके जो दूद मेरा आ गया था तो उसको मैंने इंडक्शन पर रख दिया है अब मैं यहां पर आ गई हूँ पुजा का चोकी सजाने तो धूप निकल आई है लगवक साड़े नौ पौने दस के आसपास हो गया है पंडिज यह भी नहीं आ कपड़ा तो इस पर दाल दिया और दिरे करके मैं चोकी को सजाओं घूआँ使बिया इनको सरवट घूर कम enez लिया है यह नहीं लीया है यहां पर अब में सारे फ्लेट में एक एक कीज़़ को रखोंगे जितना विश्क fully बौटर operation खेयों पांत जो धोना है उसको धो धो करके मैं यहां रखोंगी एक एक करके और सारे समान को समेटना है ताकि लाना तो सब है लाओं इलाईचे जैसा ऐसा पंडी जी ने बढका लिखाया था वह अभी आए नहीं ये पंडी Aie अब उसके पहले हैं तैयारी में लग गई हूं मेरा इसी पर से कोई काम होता हुटा है बिल्कुल प्री प्री से लेना है अभी तो एक्जाम देने के लिए अगर गई तो गई नहीं तो दुर्गापुजा में जाओंगी तो आप लोग देखिएगा मेरे घर में काफी धूमधाम से कलस्क स्थापना होती है और अच्छे से दुर्गापुजा मनाया जाता है तो हर चीज मैं सेयर करूंग यहाँ मेरा बेटा नहा कर आगया है और यह देखाएंगे पूरे पूजा तक इसका पजामा बार वार यह नीचे करते थे और यह उपर कर लेता था यहाँ पर मैंने इसको तिलक लगा दिया डेस काफी अच्छा था लेकिन यह बार वार उपर कर लेता था रात में जो बस इसने celebrate इसका हुआ है तो दूसरे तरीके का कपड़ा पाना है वो भी कापी अच्छा है यहां पर मैंने अब एक चादर लगा रिया अब पंडी जी आ चुके हैं तो यहां पर मैंने इधर इनको बैठने के लिए उधर पंडी जी के बैठने के लिए मैंने लगा दिया है अब ये भी नहा लिये हैं और बांकी अब जो भी बंडी जी डारेक्शन देंगे जैसे अखंड दिप का बोल रहा हैं अगर बत्ती का बोल रहा हैं तो ये सब अब मैं करूंगी और इतना मतलब परिशानी तो मुझे दो-तीन बचे साम से ही समझ में आने लगा था पैर इतना दर् गया हैं और ये साथ इंडियन दोती और साथ इंडियन टॉवल बहुत पसंद करते हैं उसके बाद ये चले गया है अब अपना कोई कुर्टा पहनने के लिए और यहां पर मैं घी बत्ती अगर बत्ती इन सारे चीज़ों को तयार करूंगी फिर मुझे परशाद भी निकाल ने तो यह काफी कर रहे थे बहुत अच्छे ते यह चौक बनाया मैं यहां पर यह केला का थम लगा रही था बालू डालकर इनों बालू लाया था वहवन के लिए लेकिन वह हो ही नहीं रहा पिर इनवने कहा कि थोड़ा भारी है पट्ता कार दो तो हो सकता है कि यह खड़ा हो जाएक यह तanding कर अब से साथ करें को चृप्टे की बखना आप लोगों के साथ सेयर करने अब यह आ गये हैं अपना पुजा पर बैठेंगे और लगबग यहां पर मैंने सारे चीज की तैयारी कर लिया अब यहां पर मैं एक कटोरी में रोली काते हैं सिंदूर चंदन अक्षद सब कुछ दिया और यहां पर पूजा का बर्दन दिया अब यह जाएंगे जल लेकर आ नहीं परे सब कोई मिलके परशाद खालो मैं दो घंटे से देख रहा हूं तुम लगातार काम कर रही हो तो फिर हम लोग मिलकर परशाद खाएं फिर गए थे पूरी तनले के लिए तो यह पंडी जी कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनका शुवाफ जो है आपके जीवन में यादगार हो जाता है तो यह देखिए अब यहां पर पूजा आरम हो गया इनको तिलक लगा रहा है पंडी जी और पंडी जी यह मेरा बेटा बोल रहा है हमको आप नहीं पापा लगाएंगे तो हसी भी आ रहा थी क्योंकि पंडी जी एक भार खांस दिये थे तो यह बोल पूजा करने में हेल्फ कर दिया सुबह से यह भी मेरा काफी हल्फ कर रहे थे तो चौकी मैंने सजादी पूरे फूल से और अकंड दिप जला दिया इधर और दो दिपक चौकी के नीचे लगाया है और यह देखेंगे मैंने परशाद रग दिया है रसुल्ला है पेड़ा ह है वह है और केला है और नीचे में बतासा मिस्री वगेरा इस दौरान मेरी शास का मेरी मां मेरी मां पिता जी का सबका वीडियो कॉल आ रहा था यहां पर कथा आरंब हो गया आप लोग पड़ा सा कथा भी सूने लिजिए और इस तरह से बिल्कुल अच्छे से हम लोगों ने बावु के बर्थिडे के ओकेजन पे पूजा संपन ने किया था आरती और हबन सेर नहीं कर पाया आप लोगों के साथ काफी बड़ा वीडियो हो रहा था और काफी लोग भी आ गये थे तो फिर अच्छा नहीं लग रहा था चारो तरफ मैं क्या करती मैं अपना केमरा सेट करती चारो तरफ घुमाती या फिर लोगों का अवाग भगत करती उनका भी जिनको बुलाया है उनको भी शम्मान देना जरूरी है तो उसके बाद फिर मै मैंने कोई भी क्लीप सूट नहीं किया नहीं कर पाई मैं कई लोगों के वीडियो कॉल आ रहे थे और वैलून बगेरा तो मैंने खुद से डेकोरेट किया है लेकिन इस वीडियो में तो वो सेयर नहीं हो पाएगा कापी अच्छे से मैंने और मैंने बिल्कुल चूज करके रखा था मुझे कौन सा साड़ी पानना है किस तरह का मेंकप लुक क्रियेट करना है लेकिन इतनी मेरी हालत खराब हो गई और इतनी तेज बारिश सुरू हो गई लेकिन कापी अच्छे से सेलिबरेट किया है रात का बर्थ डे रात वाला बर्थ डे आपको मैं अगले करिएगा वीडियो को लाइक करिएगा कमेंट कर जरूर बताइएगा आपको मेरा यह प्रियास कैसा लग रहा है आज वस इतना ही बाई वाई डियर लव यू ओल